जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। देवउठनी एकादशी से लेकर के पूर्णमासी तक कौन कौन से उपाय करने हैं, कौन सी राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली हैं, जिनके पुत्र धन प्राप्ति के बहुत ही अच्छे योग हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको उपाय बताएंगे इन 5 दिनों में कौन कौन से उपाय आपको करने हैं। सबसे पहला उपाय, प्रतिदिन लड्डू गोपाल जी को स्नान कराना है और लड्डू गोपाल जी के स्नान का जो जल है वह आपको पूरे घर में छिड़कना है और थोड़ा सा आपको पीना भी है। इससे सब प्रकार की व्याधाएं दूर हो जाती हैं। भगवान कृष्ण के सामने प्रतिदिन केले का फल रखना है, भगवान के सामने गाय का दूध रखना है, भगवान के सामने दीपक जलाना है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का प्रतिदिन जाप करना है। साथ ही प्रतिदिन गौ माता का पूजन करना है। गौ माता को नमस्कार करेंगे, मस्तक पर टीका लगाएंगे, गौ माता की परिक्रमा करेंगे और गौ माता को आप मीठा और केले का फल खिलाएंगे। इससे गौ माता का आशीर्वाद प्राप्त होगा और आपकी मनोकामना पूरी होगी। गौ माता की पूजा के बाद में प्रतिदिन आपको तुलसी माता के सामने दीपक जलाना है। तुलसी माता के सामने दीपक जला करके आपको तुलसी माता को प्रणाम करना है और तुलसी के गमले में आपको प्रतिदिन हल्दी डालनी है। तुलसी माता से धन प्राप्ति के लिए, संतान प्राप्ति के लिए निवेदन करना है, क्योंकि इन 5 दिनों में अगर तुलसी माता की पूजा आपने की तो साक्षात माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, भगवान कृष्ण प्रसन्न होते हैं, मनवांछित फल प्रदान करते हैं। तुलसी की सूखी हुई लकड़ी घी में बोर करके, घी में डुबो करके भगवान कृष्ण के सामने दीपक जलाना चाहिए। भगवान शिव का अभिषेक इन 5 दिनों में प्रतिदिन भगवान शिव का अभिषेक करना है गाय के दूध से। भगवान को पुष्प अर्पण करेंगे, भगवान को धतूरे का फल अर्पण करेंगे, मीठा अर्पण करेंगे और भगवान के सामने दीपक जलाना है। प्रतिदिन पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा करनी है। ये 5 दिन के उपाय हैं जो बहुत ही चमत्कारी और प्रभावशाली हैं। साथ ही प्रतिदिन दीपदान आपको ज़्यादा से ज़्यादा करना है, 5 या 11 दीपक प्रतिदिन जलाने हैं। फिर बात करते हैं पूर्णमासी। पूर्णमासी के दिन सत्यनारायण भगवान का पूजन किया जाता है। पूर्णमासी के दिन सुबह स्नान आदि कर लें। स्नान आदि करने के बाद में सूर्यदेव को अर्घ दें, सत्यनारायण भगवान की पूजा करें, भगवान शिव का अभिषेक करें, सत्यनारायण भगवान के सामने फल रखें, नैवेद्य रखें, दीपक जलाएं, कथा का श्रवण करें, फिर मंत्रों का जाप करें। उस दिन सुबह के समय पीपल वृक्ष के नीचे सुबह या शाम को कभी भी 365 बत्ती जरूर जलानी है।
इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी और आपके मन में जो भी कामना है वह इच्छा पूरी होगी। प्रतिदिन गौ माता को गुड़ जरूर खिलाना है। केले का फल खिलाएं, गुड़ खिलाएं, हल्दी का टीका लगा करके, इससे मनोकामना पूरी होती है। रोटी पर रख करके आप केला गुड़ खिला सकते हैं। दोस्तों ये उपाय बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। ये 5 दिन साल के सबसे बड़े दिन होते हैं। अगर इन दिनों में आपने पूजा कर ली, उपाय कर लिया, तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। पूर्णमासी के दिन, कार्तिक पूर्णमासी के दिन जो उपाय करते हैं, साल भर की पूजा का फल प्राप्त हो जाता है। जो साल भर हम भगवान की पूजा करेंगे, जो फल हमें प्राप्त होगा वह फल इस एका पूर्णमासी और एकादशी के दिन उपाय करने से प्राप्त होता है। तो प्रत्येक व्यक्ति को जरूर ये उपाय करने चाहिए। गौ माता की पूजा करने से जीवन में आ रही सारी कष्ट और परेशानियां दूर हो जाती हैं। प्रत्येक व्यक्ति धनवान होता है, पुत्रवान होता है, जीवन में सम्मान सम्मान मिलता है और जो भी परेशानी आ रही है सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। तो प्रत्येक व्यक्ति को, सभी को यह उपाय जरूर करने चाहिए। ये उपाय बहुत ही चमत्कारी हैं। साथ ही दोस्तों आपको ये ध्यान भी देना है कि पीपल वृक्ष के नीचे जब दीपक जला रहे हों, परिक्रमा कर रहे हों, तो उस समय इच्छा बोलनी है और दान पुण्य भी करना है जितना सामर्थ्य हो। पितरों का पूजन भी करना है। पितरों के नाम से ब्राह्मण को दान पुण्य करें, इससे आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। बात करते हैं भाग्यशाली राशियों की। कौन कौन सी राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं, जिनका योग बहुत ही अच्छा है। सबसे पहले है mesh rashi. mesh rashi का योग बहुत ही अच्छा है। mesh rashi वालों को बड़ा लाभ मिलेगा, आपकी मनोकामना पूरी होगी, जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाएंगी। आने वाले समय में कई प्रकार के लाभ आपको मिलने वाले हैं। पुत्र का लाभ है, धन का लाभ है, व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में सफलता मिलेगी, नौकरी में प्रमोशन मिलेगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति के आपके ऊपर बहुत ही अच्छी शुभ दृष्टि है। अगली राशि की बात करते हैं vrashabh rashi. vrashabh rashi बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। कोई रुका हुआ कार्य बनेगा, धन प्राप्ति के योग हैं, साथ ही कोई शुभ समाचार आपको प्राप्त होगा, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। अगली राशि की अगर हम बात करें तो वह राशि है कर्क राशि। चंद्रमा की यह राशि बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है। योग आपका बहुत अच्छा है। आने वाले समय में आपको बहुत बड़ा लाभ मिलेगा, आपकी मनोकामना पूरी होगी, धन बढ़ेगा, पुत्र का योग बनेगा, परिवार में खुशी आएगी और जिनके प्रत्येक कार्य में रुकावट आती है वो रुकावटें भी दूर होंगी। अगली है singh Rashi, बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली है। सूर्य की ये राशि प्रत्येक कार्यों में सफलता हासिल करेगी। जिन कार्यों में अब तक रुकावटें आ रही थी, कार्य पूरे नहीं हो पा रहे थे, अब आपके कार्य बनने शुरू होंगे। हर प्रकार के कार्य बनने शुरू हो जाएंगे। जीवन में हर प्रकार का सुख और वैभव प्राप्त होगा। जिन कार्यों में आपके में अड़चन आ रही थी, कार्य पूरे नहीं हो पा रहे थे, वो कार्य आपके पूरे होंगे। उसके बाद में कन्या राशि, कन्या राशि का योग बहुत ही अच्छा है। कन्या राशि वालों को सफलता मिलेगी, आपके कार्य बनेंगे, मान सम्मान बढ़ेगा, संतान का सुख प्राप्त होगा, बिजनेस आपका बहुत अच्छा चलेगा, जॉब करते हैं तो उसमें भी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। वृश्चिक राशि वालों का योग अच्छा है। आने वाले समय में वृश्चिक राशि वालों को बड़ी सफलता मिलने वाली है। वृश्चिक राशि वालों को धन का लाभ है, संतान का सुख प्राप्त होगा। पैसा आप लगाते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, आपको प्रॉफिट नहीं मिल पाता है तो आपको अवश्य ही सफलता मिलेगी। आने वाला समय आपके लिए बहुत ही अच्छा है। महिलाएं इन दिनों में माता तुलसी को श्रृंगार जरूर अर्पण करें, माता तुलसी की पूजा करें। उसके बाद में धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, ये राशियां हैं जो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली। तो इन 5 दिनों में ये 9 राशियां बहुत ही भाग्यशाली हैं। आशीर्वाद सभी राशि वालों को मिलेगा, लेकिन ग्रहण की स्थिति के हिसाब से ये राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहेंगी। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट में श्री महालक्ष्मी नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः जरूर लिखें। भगवान आपकी हर मनोकामना अवश्य पूरी करेंगे। ओम नमो भगवते।